दोस्तों धोनी के फैंस के लिए एक बूरी खबर है चेन्ने सुपर किंग्स याने की CSK के मौजुदा कप्तान महंदर सी धोनी IPL का अगला सीजन नहीं खेल सकेंगे टीम के मिडिल ओर्डर के बेश्ट मैन सुरेश रैना ने उन्हें लेकर बड़ा बयान दिया है रैना ने कहा कि अगर CSK IPL 2021 जित्ती है तो वे धोनी को अगला सीजन याने की IPL 2022 खेलने के लिए भी मनाएंगे इससे साफ है कि टीम के हारने पर धोनी लिग से भी रिटार्मेंट ले सकते हैं इंटरनेशनल क्रिकेट से धोनी ने 2019 में सन्यास ले लिया था साथ ही रैना ने News24 से कहा कि अगर धोनी भाई अगला सीजन नहीं खेलते हैं तो मैं भी नहीं खेलूंगा मैं 2008 से उनके साथ ही खेलता आ रहा हूं और साथ ही लिग को छोड़ूंगा अगर CS के मौजूदा सीजन जित जाती है तो मैं धोनी से टीम के साथ बने रहने को कहूंगा साथ ही रैना ने यह भी कहा कि मेरे पास अभी चार मास साल का क्रिकेट बचा है हमें इस साल IPL खेलना है इसके बाद अगले सीजन से दो नई टीमें आ जाएंगी मुझे लगता है कि मैं जब तक IPL खेलूँगा इसी टेम के लिए खेलूँगा दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ IPL 2021 को पोरोनाव की वज़ा से सस्पेंड कर दिया गया था अब भी लीग में 31 मेश बचे हैं CS के फिलहाल दिली केपिटल्स और रायल चलेंजर्स बेंगलूरू के बाद पॉइंट्स टेबल में इसरे नमबर पर है तो दोस्तों I hope कि मेरे यह वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा थैंक्स टू आल पर वाचिंग माई वीडियो